Hello my lovely student, this is Mansi, welcome back to the channel. So कुछ टाइम पहले मैंने टिप्स डाले थे एंड उसमें काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे कि मैम आप एक time table दे दो जिसको हम फॉलो कर सके। मैंने उस वीडियो में भी कहा था कि कभी भी एक कोई पर्टिकुलर time table नहीं होता जो सभी बच्चे फॉलो कर सके, ठीक है ना, क्योंकि सबके स्कूल टाइमिंग्स अलग है। कुछ लोग सुबह पढ़ना प्रेफर करते हैं, कुछ लोग रात को पढ़ना प्रेफर करते हैं। तो कभी भी ऐसा नहीं होता कि आप भी किसी फ्रेंड के यार तेरे मार्क्स बहुत अच्छे आते हैं, तेरा time table क्या है मेरे को दे दे, मैं भी वो फॉलो करूंगी, ऐसा नहीं होता। मैंने तब भी आपको बताया था कि आपको खुद अपना time table बनाना पड़ेगा, बट I know कि आपको उसमें प्रॉब्लम हो रही थी कि कैसे मैम टाइम को मैनेज करें। सो मैं यहाँ पे this is let's make a time table, but this is more of how to make a time table, कैसे आप अपना time table खुद बनाओगे, क्योंकि you will start with कि मैं कितने बजे उठ सकती हूँ। अब मैं एक आपको time table दे दूँ कि बेटा सुबह छः बजे उठ के पढ़ना स्टार्ट करना है, सो ऑब्वियसली वो आपके लिए शायद रियलिस्टिक ना हो, और अगर कुछ कोई बच्चे हैं जो शायद पहले से पाँच बजे उठ के पढ़ते हैं तो उनके लिए बड़ा नॉर्मल होगा। सो that is why कोई भी एक परफेक्ट time table exist नहीं करता, सबके लिए time table अपना पर्सनल होना चाहिए। सो लेट्स स्टार्ट विद सबसे पहली चीज जो आपको ध्यान रखनी है, that is divide your time well. देखो सबके पास ही 24 आवर्स है, ऐसा नहीं है जो टॉप करता है उसके पास 36 आवर्स है एक दिन के, वो भी 24 घंटों को ही मैनेज करता है, आपको भी वही करना है। उसी बीच आपको अपना स्कूल भी अटेंड करना है, ट्यूशंस भी करनी है, पढ़ाई अपनी सेल्फ स्टडी वाली करनी है, खेलना कूदना भी है, फ़ोन भी चलाना है, एंटरटेनमेंट वगैरह भी करना है, सोना भी है, तो सब चीज़ें आपको उसमें मैनेज करनी है। तो अपने टाइम को कैसे आप सबसे अच्छी तरह से यूटिलाइज कर सकते हो वो आपको देखना है। तो इसमें ये ज़रूरी है कि आप ध्यान रखो कितने घंटे पढ़ाई को देने हैं। ऐसा नहीं कि एक अनरियलिस्टिक सा time table बना लो कि मैं सुबह दो घंटे पढ़ूंगी, मैं शाम को चार घंटे पढ़ूंगी और वो फिर फॉलो ही ना हो पाए, ठीक है। स्टार्ट करो धीरे से, कम से स्टार्ट करो कि ठीक है यार भैया इतने घंटे स्कूल होता है, इतने घंटे मेरी ट्यूशंस होते हैं, इस दिन पे मेरी ट्यूशंस होते हैं। अच्छा अब ट्यूशंस भी ऐसे होते हैं, एम डब्ल्यू एफ पे है, टी टी एस पे है, सो अलग अलग डेज पे भी होते हैं। तो किस दिन मेरी कितनी ज़्यादा ट्यूशंस है, कितनी कम ट्यूशंस है, उस हिसाब से सेल्फ स्टडी को आप टाइम चेंज करोगे। अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप time table डे वाइज बनाओ कि मंडे को यार मेरी दो ट्यूशंस होती है तो मेरे पास इतना ही टाइम बचता है, ट्यूसडे को मेरी एक ही ट्यूशन होती है तो इतना टाइम बचता है। तो उस हिसाब से आपको अपना टाइम मैनेज करना है, ठीक है, हर चीज़ को टाइम देना है। Next, sort your study material. Now this is very important. क्या होता है ना कि आप टाइम डिसाइड कर लिया कि एक घंटे मुझे ये सब्जेक्ट पढ़ना है, लेकिन आपको यही नहीं पता कि मैं कहाँ से उसको ढंग से पढ़ूँ। आप इंटरनेट खोल के बैठ जाओगे, वहाँ पे आपको छत्तीस सौ चीज़ें मिलेंगी, आपको समझ ही नहीं आएगा कि यहाँ से ये कर लिया, ये कर लिया, एक घंटा तो निकल लिया लेकिन ऐसा लगा कि कुछ भी काम नहीं हुआ, ठीक है। सो स्टडी मटेरियल बहुत ज़रूरी है। मैं हमेशा इस चीज़ पे एम्फोसाइज करती हूँ कि एनसीईआरटी को नहीं भूलना। सब लोग सोचते हैं कि एनसीईआरटी बड़ी बेसिक सी है, ये तो हाँ बड़ी सिंपल सी होती है, चलो बड़ी बुक्स पढ़ते हैं, एनसीईआरटी में क्या होगा। एनसीईआरटी की एक एक पॉइंट, एक एक चीज़, सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। पेपर घूम घुमा के वहीं से ही बनता है, ठीक है। थोड़ा सा बस क्वेश्चन के लेवल्स चेंज होते हैं, लेकिन एनसीईआरटी नहीं छोड़ना। एंड इसके साथ में मैं हमेशा कहती हूँ स्पेशली अब जो बच्चे हैं कि आपको एक रेफरेंस बुक चाहिए, वो रेफरेंस बुक ऐसी होनी चाहिए जिसमें आपको हर तरीके, मैं हमेशा यार रिकमेंड करती हूँ आपको एडुकार्ट की बुक्स, बहुत टाइम से आप देख रहे होगे, मैं आपको बोलती हूँ इस बुक में ये जैसे क्वेश्चन बैंक देख रहे हो आप मैथ्स का, इस बुक में आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है। ऐसा नहीं है कि आप सोचते हो कि यार एक्स्ट्रा क्वेश्चन ही तो हम इंटरनेट से देख लेंगे, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपकी रियल लाइफ एग्जाम्पल्स हैं, एनसीईआरटी के जो ट्रिकी क्वेश्चन होते हैं उनके एक्सप्लेनेशन हैं, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन जो हमें अभी कहीं पे भी नहीं मिलते वो हैं इसमें। सो अगर आप इस बुक को मतलब परचेज करो, उसमें इस बुक को साथ लेके चलो, एनसीईआरटी के साथ साथ एक कोई बुक देखो पकड़ो। मुझे पता है बहुत सारी पब्लिकेशन है, आप भी बहुत कंफ्यूज रहते हो, सो कोई एक बुक पकड़ के आपको उसके साथ जाना है। मैं इसको रिकमेंड इसलिए करती हूँ because obviously I have gone through it, मुझे ये अच्छी लगती है एंड I am planning कि मैं आगे इसमें से क्वेश्चंस आपको पढ़ाऊँ भी, इसीलिए मैं हमेशा रिकमेंड करती हूँ ताकि आपके पास बुक होगी तो पढ़ना पढ़ाना ईजी रहेगा मेरे लिए, ठीक है। सो मैं लिंक दे दूंगी, आप ऑल्सो लिंक पे जाना, सिर्फ क्वेश्चन बैंक ही नहीं, एग्जाम्पलर और काफ़ी सारी आपको बुक्स मिलेंगी, और सिर्फ मैथ साइंस ही नहीं काफ़ी सब्जेक्ट्स के हैं। So go through that, purchase these books, आपको बिल्कुल रिग्रेट नहीं होगा, you will love the books, ठीक है, और आपके कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर होंगे। आगे चलते हैं, नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। So next we have set up reasonable goals. ये चीज़ मैं हमेशा बोलती हूँ कि जो गोल्स होने चाहिए ना वो रीजनेबल होने चाहिए। ऐसा जैसे मैंने अभी मेंशन भी किया, ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई मैं इतने घंटे पढ़ लूँगा, मैं हंड्रेड, आप भैया अगर आपके थर्टी फोर्टी परसेंट वाले बच्चे और आपको मैं हंड्रेड परसेंट ले आऊँगी, ऐसे पढ़ लूँगा वैसे पढ़ लूँगा, ऐसा नहीं होता। रीजनेबल गोल मतलब है कि अगर आप फोर्टी प्लस स्टूडेंट हो तो फोर्टी प्लस से ठीक है बढ़ के सिक्सटी तक आएंगे, सिक्सटी से बढ़कर एट्टी तक जाएंगे एंड एट्टी से एक दिन हंड्रेड पे भी जाएंगे, ठीक है, बट धीरे धीरे। अभी देखो बहुत टाइम है, अभी सेशन स्टार्ट हुआ है, नो एक महीना निकल गया, लेकिन स्टिल बहुत सारा टाइम है। अभी मैं सोच रही हूँ हर महीने ना एक मंथली स्ट्रैटेजी भी बताऊंगी कि अब क्या करना चाहिए, कितना कर चुके हो, कैसे आगे लेके जाना है सिलेबस। सो उस चीज़ पे भी आएंगे बट किसी और सेशन में। अभी के लिए आपको जो गोल सेट करने हैं, जो अपने time table में चीज़ें डिवाइड करनी है, वो किस तरीके से करनी है जो रीजनेबल हो। अगर आपको पता है जैसे एसएसटी जैसा सब्जेक्ट है, ठीक है यार, थोड़ा सा वो पढ़ते पढ़ते बोरिंग हो जाता है, तो तीन घंटे लगातार एसएसटी पढ़ोगे ना, स्टार्टिंग के दस मिनट एक घंटा मैक्सिमम अच्छे से समझ में आएगा, लास्ट के दो घंटे सिर्फ वेस्ट करोगे, टाइम भी वेस्ट हुआ, time table भी बेकार हुआ, ठीक है। सो ये ध्यान रखना है, रीजनेबल वो बनाना है कि के जो चीज आप कर सको उस तरीके से बनानी है, ठीक है। थोड़ा डिफिकल्ट होगा लेकिन भाई रीजनेबल करेंगे, ठीक है, धीरे धीरे करके बढ़ाएंगे, ठीक है। So next are breaks are important. Now this is a very important thing जो आपके time table में होनी चाहिए। आप अगर जो एकदम से बने बनाए time table इंटरनेट पे भी सर्च करोगे ना तो वहां पे बना होता है चार से छह पढ़ाई, खुद भी आप time table ऐसे बनाते हो यार चार से छह लग के पढ़ाई करनी है और कुछ नहीं करूंगा मैं, ऐसा नहीं करना भाई। चार से छह पढ़ाई का टाइम लो, लेकिन उस बीच में ब्रेक्स बहुत ज़रूरी है, आपको ब्रेक्स लेने हैं। एंड ब्रेक्स का मतलब ये नहीं है कि दस मिनट पढ़ के आधा घंटा ब्रेक होता है, ब्रेक होता है आप एक टी ब्रेक ले सकते हो, फैमिली के साथ जाके बैठ के थोड़ा सा माइंड रिफ्रेश हो गया, एक वॉक के लिए चले गए, पाँच दस मिनट के भी ब्रेक्स लोगे, घर में वॉक कर लिया, ऐसा नहीं कि भैया मैम हमारा पार्क ही आधे घंटा दूर है तो हम वॉक करने चले गए थे। सो, बीच में छोटे छोटे ब्रेक्स लेना जरूरी है आपकी बॉडी के लिए भी। पूरा टाइम स्टिल होके बैठे रहो चार चार पाँच पाँच घंटे, ऐसा नहीं करना, बॉडी को भी रेस्ट चाहिए थोड़ा सा। अगर आपको लगता है लगातार जो बच्चे छः से सात सात घंटे पढ़ पाते हैं, पाँच घंटे अगर आप पढ़ रहे हो तो do take a nap या सिर्फ लेट के रेस्ट कर लो, बॉडी को भी रेस्ट दो एंड आपका माइंड को भी रिलैक्स, रिलैक्सेशन की ज़रूरत है। Now the problem is कि कहाँ पे दिक्कत होती है कि आप ब्रेक में क्या करना चाहोगे, चलो मैं एक बार फोन चेक कर लेता हूँ, नोटिफिकेशंस आई हैं वो, वहाँ पे क्या होता है वो पाँच मिनट का ब्रेक कब आधे घंटे का हो जाएगा, और वो सा-, सिर्फ आधे घंटे की बात भी नहीं है, जो माइंड डिस्ट्रैक्टेड हो जाएगा, माइंड इससे फ्रेश नहीं होगा, आपका डिस्ट्रैक्टेड हो जाएगा। फिर जब आध-, आधे घंटे बाद भी पढ़ने बैठोगे ना, दिमाग में वही चीज़ें चल रही होंगी कि अच्छा चलो मैं भी रिप्लाई करता हूँ या वो नोटिफिकेशन देखता हूँ या मैं ये करता हूँ। तो ऐसे ब्रेक्स नहीं लेने। अगर दो घंटे पढ़ाई के बीच में पाँच दस मिनट का टी ब्रेक, चाहे जो भी ब्रेक्स हैं उस तरीके के ब्रेक्स लेने। फ़ोन को थोड़ा सा पढ़ाई के टाइम पे लिमिटाइज कर दो। मैं ऐसा नहीं बोल रही कि आप फ़ोन पेरेंट्स को दे दो या यूज़ ही मत करो, सब चीज़ें करो, टाइम टेबल इसीलिए है, ठीक है ना, कि आप सारी चीज़ें कर सको मैनेज, ठीक है। तो ब्रेक्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, कोई भी टाइम टेबल बनाओ उसमें ब्रेक्स जरूर ऐड ऑन करनी है हमें, ठीक है। चलो आगे है मेक चेंजेस। नाउ अब क्या होता है, आपने एक टाइम टेबल बनाया और आप सोचते हो मुझे इसी को ही स्टिक करना है पूरे साल या पूरे महीने या पूरे छः महीने ये इसी टाइम टेबल पे चलना है, ऐसा नहीं होता। एक टाइम टेबल बनाओ, एक दो दिन उसको फॉलो करो, तीन दिन चार दिन। कभी-कभी होगा कि आप उस टाइम टेबल से खुद ही बोर हो जाओ कि यार नहीं मन करता मेरा इस टाइम पे पढ़ने का, सो अपने हिसाब से उसमें चेंजेस करते रहो कि नहीं यार ये एक घंटा मेरे को सोने के लिए बीच में दोपहर को चाहिए, इस टाइम पे नहीं पढ़ सकता, शाम को इस टाइम पढ़ सकता हूँ, मैं सुबह इस टाइम पढ़ सकता हूँ, तो उस हिसाब से चेंजेस करो। अगर कोई टाइम टेबल आपको लग रहा है परफेक्टली फाइन वर्क कर रहा है मेरे साथ, तब भी एक दो महीने बाद छोटे-छोटे चेंजेस अपने साथ करना चाहो तो कर सकते हो आप, ठीक है। चेंजेस आर वेरी इंपॉर्टेंट। ऐसा नहीं करना कि मैंने टाइम टेबल बना लिया मुझसे नहीं हो रहा तो उसको क्विट करना। क्विट करने से अच्छा थोड़े से चेंजेस करो। आपने टाइम टेबल में चार घंटे पढ़ाई के डाले हैं, नहीं फॉलो कर पा रहे, कोई बात नहीं, एक हफ्ते के लिए नया टाइम टेबल बनाएंगे, उसमें तीन घंटे पढ़ाई के डालेंगे, लेकिन टाइम टेबल बनाएंगे, फॉलो करेंगे और अपना बहुत ध्यान रखेंगे, ठीक है। So these were some points, I hope ये सब आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। और अब आप अपना खुद टाइम टेबल बनाओगे, नीचे कमेंट्स में मुझे बताना कि कैसे कैसे आपने टाइम टेबल बनाया है, थोड़ा थोड़ा सा कमेंट्स में शेयर करना ताकि हो सकता है और बच्चों को भी आपके कमेंट्स पढ़ के आइडिया मिले कि नहीं यार मुझे भी अपने टाइम टेबल में ये चीज़ ऐड करनी है, ये चीज़ हटानी है, ठीक है। So do let me know in the comments कि आप अपना टाइम टेबल किस हिसाब से फॉलो करते हो। एंड ऑल्सो जो मैंने एडुकार्ट की बुक्स बो-, बोली हैं उसका मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, डू विजिट द लिंक. जो बुक्स अच्छी लगे, जो बुक्स पसंद आए वो परचेज करो, you will not regret that. Okay, so अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट सेशन में। Till then do like the video, share the video and subscribe to the channel. Bye for now.